हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Chetna's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं गोभी और मटर की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही मतलब स्पेशल बनती है ये सब्ज़ी। सर्दी का मौसम चल रहा है तो सर्दी के मौसम में ये सब्ज़ी बहुत ही बिल्कुल फ्रेश मिल रही है मार्केट में। तो मैंने यहाँ पे एक किलो के करीब गोभी ली है, बिल्कुल फ्रेश गोभी लेंगे हम यहाँ पे, आप देख पा रहे होंगे। और इसी के साथ हमने मटर भी लिए हैं। गोभी के साथ मटर की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं गो, गोभी को कट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे गोभी को अच्छे से कट कर लिया, phoolgobhi ली है और उसको कट करने के बाद में उसको पानी में अच्छे से धो लेंगे। इधर मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है, कढ़ाई के अंदर डालेंगे सरसों का तेल। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सरसों का तेल डाल दिया है और अब हम इस तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो गोभी और मटर का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, बहुत टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी। तो इसके तेल के गर्म होने के बाद में मैंने इसके अंदर आधी चम्मच के करीब जीरा और जीरे को थोड़ा सा चटकने के बाद में हम इसके अंदर डालेंगे दो प्याज और दो हरी मिर्ची जिनको मैंने कट कर लिया था वो डाल देंगे और इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे। तो ये देखिए प्याज और हरी मिर्ची है वो हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे गोभी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे गोभी डाल दी है और गोभी हमें फ्राई करने हैं फ्रेंड्स अच्छे तरीके से। कोई भी सब्ज़ी हो जब हम इसको फ्राई करके बनाते हैं तो बहुत टेस्टी बनती है। फ्राई करने से उसमें बहुत अच्छा टेस्ट टेस्ट आ जाता है, चाहे कोई भी सब्ज़ी हो। तो आप कभी भी बनाओ तो उस चीज़ को मतलब कोई भी सब्ज़ी हो उसको फ्राई कर लेना, फ्राई करने से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो मैंने यहाँ पे गोभी को दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लिया है और अब हम इसके अंदर डाल देंगे मटर और मटर को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इसके अंदर। गोभी और मटर की सब्ज़ी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी बनती है ये, बच्चों को बड़ों को सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, तो हमें ज़रूर बनानी चाहिए। और मतलब सर्दी में तो बनाते रहना चाहिए इन चीज़ों को, क्योंकि ये मतलब बजट में मिल जाती है सब्ज़ी, बिल्कुल भी महँगी नहीं होती है, सस्ती ही है और टेस्टी भी होती है, सबको बहुत पसंद होती है। शायद मुझे नहीं लगता जिसको gobhi matar ki sabji पसंद नहीं है, सबको होती है। इसी के साथ हम मसाले डाल देंगे इसके अंदर आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, दो चम्मच के करीब मैं यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देती हूँ। नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना हमें पसंद है और दो चम्मच के करीब ही मैं यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाल देती हूँ। ये आप अपने हिसाब से कर सकते हो, लाल मिर्ची पाउडर जितनी आपको पसंद है उतनी। और अब हम इसके अंदर पानी नहीं डालेंगे बिल्कुल भी अभी तक। हम इसको गैस का फ्लेम यहाँ पे कम करके और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से, लेकिन यहाँ पे गैस का फ्लेम कम ही रखना है वरना जो मसाले हैं वो लग जाएंगे कढ़ाई के। तो इसी दे, ये देखिए मैंने मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप देख पा रहे होंगे मसाले हमारे बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं।
तो मसालों को अच्छे से मिक्स होने के बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाले हैं वो चिपके नहीं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे आधा गिलास के करीब इसके अंदर पानी डाल दिया। अगर आपको लगता है आप फ्राई बनाना चाहते हो बिल्कुल सूखी सब्ज़ी तो आप इसके अंदर पानी बिल्कुल भी मत डालिए और गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो करके आप इसके ऊपर ढक्कन लगा दीजिए और बिल्कुल कम फ्लेम पर इसको पकने दीजिए। बिल्कुल आपकी सूखी सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगी। बट मैं यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे तरी कर देती हूँ तो इसलिए मैंने आप इसके अंदर पानी डाल दिया और आप देख पा रहे होंगे सब्ज़ी हमारी अधपकी हो चुकी है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब हम सब्ज़ी के आधा पकने के बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे लहसुन का पेस्ट और इसको भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। लहसुन के पेस्ट से हर सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, चाहे कोई हो। तो ये देखिए लहसुन के पेस्ट को भी मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है, आप देख पा रहे होंगे और बहुत टेस्टी बनी है हमारी सब्ज़ी बनेगी। मतलब इसके ऊपर मैंने ढक्कन लगा दिया और सिर्फ दो मिनट तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे, लो से मीडियम कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स दो मिनट के बाद में हमारी सब्ज़ी कितनी शानदार बन के रेडी हुई है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है, बहुत अच्छी, मतलब इसका कलर भी अच्छा है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे हरा धनिया और आधी चम्मच के करीब हम इसके अंदर डालेंगे गरम मसाला बहुत, और इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स बहुत टेस्टी बनी हमारी सब्ज़ी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना इस सब्ज़ी को, बहुत अच्छी बनती है और सबको बहुत पसंद भी आती है। और इसको बनाना तो आपने देखा ही है कितना आसान है। तो चलिए इसको अलग बर्तन में निकाल देते हैं। हमारी gobhi matar ki sabji बनके रेडी हो चुकी है। खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है और दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी है, टेस्टी है। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके पास में जो घंटे का निशान है उसको ज़रूर दबाना, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगली वीडियो में एक बार फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।